वापसी पर स्वागत है। इस वीडियो के पहले भाग में हमने व्यापक पहुँच, विशिष्ट marketing और लागत प्रभावशीलता के आधार पर digital marketing की तुलना पारंपरिक marketing से की है। अब आगे बढ़ते हैं। अंतर का अगला बिंदु माप और ट्रैकिंग है। Digital marketing में आप अपने marketing प्रयासों को 100% सटीकता से माप और ट्रैक कर सकते हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मान लीजिए कि पिछले सप्ताह आपने टेलीविज़न, अखबार और रेडियो पर विज्ञापन दिया है। सप्ताह के अंत में ऐसे सैकड़ों ग्राहक होते हैं जो किसी उत्पाद या सेवा को खरीदने के लिए आपके पास आते हैं। अब, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपका विज्ञापन सुनने के बाद कितने लोग रेडियो से आए? पारंपरिक विपणन के मामले में इसे ट्रैक करना लगभग असंभव है। हालाँकि, digital marketing के मामले में ऐसे उपकरण और प्लेटफॉर्म हैं जिनका उपयोग करके हम सटीक रूप से माप सकते हैं और ट्रैक कर सकते हैं कि हमारा ग्राहक कहाँ से आ रहा है। इसके अलावा, हम इन मामलों में निवेश पर रिटर्न को भी माप सकते हैं। तदनुसार, आप digital marketing के मामले में किसी विशेष विज्ञापन प्लेटफॉर्म को जारी रखने या बंद करने का निर्णय ले सकते हैं। हालाँकि, आप इसे पारंपरिक marketing में नहीं कर सकते। इसलिए, digital marketing को पारंपरिक marketing पर बढ़त हासिल है। बाज़ार में Google Analytics, Facebook Pixel, Keyword Planner जैसे कई टूल उपलब्ध हैं, जिनकी मदद से हम अपनी marketing गतिविधियों के प्रयासों को सटीक रूप से माप और ट्रैक कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अंतर का अगला बिंदु ये है कि digital marketing संभावित लीड उत्पन्न करती है। marketing में लीड जनरेशन का मतलब उत्पाद या व्यवसाय में ग्राहक की रुचि या पूछताछ शुरू करना है। Digital marketing में लीड जनरेशन की यह प्रक्रिया बहुत तेज और तेज है क्योंकि ग्राहक वास्तविक समय के आधार पर आपके व्यवसाय से जुड़ सकता है। हालाँकि, पारंपरिक विपणन के मामले में ये प्रक्रिया बहुत धीमी है। Digital marketing में कई प्लेटफॉर्म उपलब्ध हैं जो आपको बहुत ही कुशल और त्वरित तरीके से लीड बनाने में मदद कर सकते हैं। ये platform landing page, sign up form, call या मिस कॉल विकल्प या कॉल टू एक्शन है। आइए इनके बारे में संक्षेप में बात करते हैं। लैंडिंग पृष्ठ क्या है? लैंडिंग पेज आपकी वेबसाइट का एक पेज है जिस पर ग्राहक आपके विज्ञापन पर क्लिक करने के बाद पहुँचता है। ये पेज लीड फॉर्म आपकी वेबसाइट का पेज या उत्पाद पेज हो सकता है। चलो मैं तुम्हें दिखाती हूँ। आप गूगल परिणामों में देख सकते हैं कि GoDaddy.com का एक विज्ञापन है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यह मुझे वेबसाइट के एक पेज पर ले जाता है। ये पृष्ठ इस विशेष विज्ञापन के संबंध में GoDaddy.com का लैंडिंग पृष्ठ है। इसी प्रकार साइन अप फॉर्म वे फॉर्म होते हैं जहाँ कोई उपयोगकर्ता व्यवसायों को अपना नाम, अपनी मेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर या कोई अन्य संबंधित जानकारी प्रदान कर सकता है, यदि वो ऐसा करने में रुचि रखता है।
आओ देखते हैं। इस वेबसाइट पर मुझे निःशुल्क परीक्षण के लिए सदस्यता लेने में रुचि है। जैसे ही मैं अभी निःशुल्क परीक्षण प्रारंभ करें पर क्लिक करता हूँ, अगले पृष्ठ पर एक साइन अप फॉर्म होता है और वे मुझसे मेरा पूरा नाम और ईमेल पूछते हैं। एक बार जब मैं ये फॉर्म भर दूँगा तो एक कंपनी के लिए एक लीड तैयार हो जाएगी। कॉल टू एक्शन, जिसे लोकप्रिय रूप से सीटीए के नाम से जाना जाता है, एक छवि या पाठ की एक पंक्ति है जो आमतौर पर विज्ञापन पर दिखाई देती है और यह ग्राहक को कार्रवाई करने के लिए प्रेरित करती है। आपने देखा होगा कि विभिन्न विज्ञापनों पर अभी सब्सक्राइब करें, कॉल नाउ जैसे बटन होते हैं जो सीटीए का बहुत लोकप्रिय रूप है। आइए अंतर के एक और बिंदु पर नजर डालें, वह है प्रदर्शन उन्मुख। Digital marketing के मामले में हम विज्ञापन के सभी प्लेटफार्मों पर निवेश पर रिटर्न को माप सकते हैं। हालाँकि पारंपरिक विपणन के मामले में ये बहुत कठिन है। इस उदाहरण को देखिए, हम अपने उत्पाद एक्स के लिए online marketing अभियान चला रहे हैं। हमारा विज्ञापन बजट रू गूगल एडवर्ड्स, फेसबुक और ईमेल marketing में सौ रुपये आवंटित किए जाते हैं। एक सप्ताह के समय के बाद मान लीजिए कि 500 ग्राहक हमारी वेबसाइट पर आए और इन 500 में से 50 ग्राहक अंततः परिवर्तित हो गए। इसका मतलब है कि उन्होंने हमारी वेबसाइट से कुछ खरीदा। पिछले सप्ताह के दौरान हमारी कुल बिक्री 5000 थी। इस मामले में मैं स्पष्ट रूप से माप सकता हूं कि विज्ञापन के प्रत्येक मंच से कितनी बिक्री हो रही है और मैं निवेश पर रिटर्न की गणना भी कर सकता हूं। इसके अलावा अगर मुझे लगता है कि ईमेल marketing अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है, तो मैं या तो इसे बंद करने का निर्णय ले सकता हूं या बाकी चैनलों के प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए इस पर बजट कम कर सकता हूं। इसलिए digital marketing प्रदर्शन उन्मुख है और हमें बजट को बेहतर ढंग से आवंटित करने में मदद करती है। अब हम अपने अगले बिंदु पर चर्चा करेंगे, वह है वास्तविक समय परिणाम। मान लीजिए कि आप एक वेबसाइट के मालिक हैं और आप रियल टाइम में ये देखना चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट पर कितने विजिटर किस देश से हैं और उनकी रुचि किसमें है। हाँ, digital marketing के मामले में यह संभव है। आप अपने विजिटर के सभी विवरण देख सकते हैं जो वर्तमान में आपकी वेबसाइट पर हैं। यही digital marketing की खूबसूरती है। गूगल एनालिटिक्स जैसे टूल इस संबंध में बहुत उपयोगी हैं। आप मेरे गूगल एनालिटिक्स डेमो अकाउंट में देख सकते हैं कि इस समय मेरी वेबसाइट पर 23 विजिटर हैं और यह डेटा वास्तविक समय में बहुत बार बदल रहा है। मैं देख सकता हूं कि किस डिवाइस से ट्रैफिक आ रहा है और कई अन्य विवरण भी। हम आने वाले दिनों में इस टूल के बारे में विस्तार से बात करेंगे। अब मूल प्रश्न ये है कि वास्तविक समय के परिणाम digital मार्केटर को कैसे मदद करेंगे। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। मान लीजिए कि किसी दिन आपने देखा कि किसी दिए गए उत्पाद पृष्ठ पर बहुत अधिक ट्रैफिक है और आप इसे भुनाना चाहते हैं। अब इस मामले में आप एक online ऑफर डिजाइन कर सकते हैं और उसे वास्तविक समय के आधार पर ग्राहक को दिखा सकते हैं। इससे विजिटरों के अंतिम ग्राहकों में बदलने की संभावना बढ़ जाएगी। इसलिए वास्तविक समय के परिणामों पर नजर रखने से आपको सही समय पर उचित कार्रवाई करने में मदद मिलेगी। लेकिन ये विकल्प पारंपरिक marketing में उपलब्ध नहीं है। तो इसके साथ हमने वीडियो के दूसरे भाग के साथ काम किया है।
शेष बिंदुओं को अगले वीडियो में शामिल किया जाएगा। धन्यवाद।